Google AI studio और Android Studio के माध्यम से आप कैसे एक ऐप क्रिएट कर कर मनी मेक कर सकते हैं, आज मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, एक एंड्रॉयड ऐप क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको यह डिसाइड करना है कि आप किस टाइप की ऐप बनाना चाहते हैं। चाहे आप गेमिंग ऐप बनाना चाहते हैं या फिर किसी भी टाइप की कैलकुलेटर ऐप बनाना चाहते हैं। पहले आपको यह डिसाइड करना है कैसी ऐप आपको क्रिएट करना है। जैसे कि इस video में हम यहाँ पर एग्जाम्पल लेने वाले हैं EMI Calculator app का, तो उसी को मैं आपको बनाकर दिखाऊंगा। और ऐप को बनाने के लिए हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं Android Studio and Google AI Studio का। तो इन्हीं का यूज़ कर कर हम यहाँ पर EMI Calculator app create करने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको जाना है गूगल AI Studio के ऊपर और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। और गूगल AI Studio को कैसे यूज़ करते हैं, कैसे इसके ऊपर अकाउंट क्रिएट करना है, क्या-क्या फीचर्स इसके अंदर अवेलेबल है, इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने video बना रखी है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन दिखाई दे रहा होगा, नहीं तो video सेक्शन के ऊपर जाना है, पहली video आपको इसी टॉपिक पे मिल जाएगी, उस video को देख लेना है। इससे आपको गूगल AI Studio और जेमिनी 2.5 प्रो की पूरी नॉलेज मिल जाएगी। तो सबसे पहले आपको यही काम करना है, इस video को देखना है और गूगल AI Studio की जानकारी बना लेना है। जैसे आप गूगल AI Studio के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लें, उसके बाद आपको इसके होम पेज के ऊपर आना है, क्रिएट प्रॉम्प्ट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर इस मॉडल को चूज़ करना है जिसका नाम क्या है, जेमिनी 2.5 प्रो। ये बेसिकली कोडिंग और रीजनिंग के लिए बेस्ट यहाँ पर मॉडल माना जाता है, तो इसी को आपको चूज़ कर लेना है। इसके बाद आपको जाना है गूगल के ऊपर एंड यहाँ पर आपको Android Studio app को डाउनलोड कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर Android Studio को डाउनलोड कर लेंगे और उसको इंस्टॉल कर लेंगे, then आपके सामने ये वाला इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पर आना है, न्यू प्रोजेक्ट इसके ऊपर क्लिक करना है, एम्प्टी व्यूज़ एक्टिविटी इसके ऊपर क्लिक कर देना है, then next इसके ऊपर क्लिक करना है। एप्लीकेशन में आपको यहाँ पर अपनी एप्लीकेशन का नेम दे देना है। जैसे मैं यहाँ पर डाल देता हूँ EMI calculator, तो यहाँ पर मैंने EMI name दे दिया है। सेव लोकेशन में आपको अपनी लोकेशन चूज़ करना है, लैंग्वेज में जावा चूज़ करना है, मिनिमम एसडीके के अंदर आपको यहाँ पर API 24 nugget इसको चूज़ कर लेना है। यहाँ से आपको ग्रूवी DSL इसको चूज़ करना है, then finish इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब Android Studio यहाँ पर वर्क करना स्टार्ट कर देगा और फाइल्स को यहाँ पर क्रिएट करना स्टार्ट कर देगा। जैसे कि यहाँ पर ये XML file को क्रिएट कर रहा है और जावा फाइल तो इसने ऑलरेडी यहाँ पर क्रिएट कर लिया है। और XML file को क्रिएट होने में कुछ सेकंड का टाइम यहाँ पर लगता है, तो आपको यहाँ पर वेट कर लेना है। जब तक आपकी XML file यहाँ पर क्रिएट हो रही है तब तक हम यहाँ पर अपने कोड्स को क्रिएट कर लेंगे। ऑलरेडी यहाँ पर क्रिएट हो चुकी है, तो इसको मैं यहाँ पर कोड से रिप्लेस कर देता हूँ। अब मुझे यहाँ पर अपने कोड्स को क्रिएट करना पड़ेगा, तो यहाँ पर मैंने कुछ प्रॉम्प्ट्स बनाया है जिनका यूज़ कर कर मैं यहाँ पर अपने कोड्स क्रिएट करूँगा। तो यहाँ पर मैंने प्रॉम्प्ट में क्या लिखा है, Give me Java code to make a EMI calculator Android app. I use Android Studio to make this app, so make codes according to it. इस प्रकार से यहाँ पर मैंने क्या करा, प्रॉम्प्ट डाला है। अब मैं रन इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। Google AI Studio यहाँ पर वर्क करना स्टार्ट कर देगा और कुछ ही मिनटों में आपको यहाँ पर कोड्स बना कर दे देगा, जिसको ओनली आपको यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट करना है। तो यहाँ पर आपके कोड्स बनने स्टार्ट हो गए हैं और कुछ ही मिनटों में आपके सामने कोड्स बनकर आ जाएंगे, जिसको ओनली आपको XML file और जावा फाइल से रिप्लेस कर देना है। तो यहाँ पर मेरे फाइल्स बननी स्टार्ट हो गई हैं। तो पहले इसने यहाँ पर XML file बनाना स्टार्ट कर दिया है। ओके, तो यहाँ से मैं ये वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट, इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ इस प्रकार से। ठीक है, अब अगेन आपको यहाँ पर जाना है, XML file को ओपन करना है, हाइट के नीचे आपको इसको इस तरीके से कॉपी एंड पेस्ट कर देना है। उसके बाद आपको इस पार्ट को डिलीट कर देना है। मैं यहाँ से लेकर यहाँ तक इसको डिलीट कर देता हूँ इस तरीके से। उसके बाद अगेन आपको यहाँ पर आना है, है ना, और यहाँ से आपको लीनियर लेआउट इसको पूरा कॉपी कर लेना है। तो यहाँ से इसको मैं पूरा कॉपी कर लूँगा इस तरीके से, यहाँ तक, यहाँ तक इसको मैं पूरा कॉपी कर लूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर इस तरीके से रिप्लेस कर दूंगा। एंड यहाँ पर आप अपनी ऐप का इंटरफेस देख सकते हैं, कितना प्यारा सा इंटरफेस यहाँ पर बना है। पर इंटरफेस यहाँ पर इसका बहुत ही सिंपल बना है। तो इसको मैं यहाँ पर क्या कर दूंगा, थोड़ा सा अट्रैक्टिव बना दूंगा। तो अट्रैक्टिव बनाने के लिए अगेन मैं यहाँ पर कुछ प्रॉम्प्ट्स का यूज़ करने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक प्रॉम्प्ट बनाई है जिसके अंदर मैंने क्या लिखा है, इंटरफेस बहुत ही सिंपल है, तो इसको यहाँ पर क्या करो, अट्रैक्टिव इंटरफेस से रिप्लेस कर दो। तो इस वाले प्रॉम्प्ट को मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट करने वाला हूँ, then run इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। अगेन यहाँ पर Google AI Studio work करना स्टार्ट कर देगा और अपडेटेड XML file आपको यहाँ पर बना कर दे देगा। कुछ ही मिनटों का टाइम यहाँ पर बीतेगा और बढ़िया सी फाइल आपके सामने बन के आ जाएगी, जिसको ओनली आपको यहाँ पर रिप्लेस कर देना है। ठीक है, जब तक फाइल यहाँ पर बन रही है कुछ चेंजेस मैं यहाँ पर कर देता हूँ, जैसे कि मुझे पता है क्या क्या चेंजेस यहाँ पर करना है। तो पहला चेंज मुझे यहाँ पर करना है इस वाले पार्ट के अंदर, तो इसको मैं यहाँ से डिलीट करने वाला हूँ इस तरीके से, यहाँ तक इसको मैं डिलीट कर दूँगा। ओके, एंड यहाँ से लेकर यहाँ तक इसको मुझे रिप्लेस करना पड़ेगा, तो मैं अगेन यहाँ पर जाऊँगा। ठीक है, एंड देखता हूँ ये वाला पार्ट मेरा बना है कि नहीं बना है। देखो यहाँ पर ये वाला पार्ट मेरा बन चुका है। तो यहाँ से मैं स्क्रॉल व्यू वाले पार्ट को यहाँ से लेकर यहाँ तक कॉपी कर लूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर इससे रिप्लेस करने वाला हूँ। इस तरीके से मैं यहाँ पर इसको रिप्लेस कर दूँगा। ठीक है, अब मुझे यहाँ पर लीनियर लेआउट को भी रिप्लेस करना है, तो अगेन मैं यहाँ पर आऊँगा, लीनियर लेआउट इसको मैं यहाँ से कॉपी करूँगा। इस तरीके से मैं यहाँ से लेकर यहाँ तक काफ़ी ज़्यादा कोड्स इसने यहाँ पर बना दिए हैं। तो यहाँ तक, कहाँ तक, यहाँ तक, यहाँ तक इसको मैं कॉपी करूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर इस तरीके से, इस वाले पार्ट को मैं यहाँ पर इस तरीके से रिप्लेस कर दूँगा। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक मैं इसको इस तरीके से रिप्लेस कर दूंगा। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने पूरे कोड्स को रिप्लेस कर दिया है एंड चेक करते हैं किस टाइप की ऐप मेरी यहाँ पर बनी है।
ठीक है, तो मैं यहाँ पर आऊँगा, देखो इस टाइप का मेरा इंटरफेस यहाँ पर बनकर रेडी हो चुका है। काफ़ी सही इंटरफेस लग रहा है। अगर आपको और भी मॉडिफिकेशन करवाना है तो उसको भी आप यहाँ पर करवा सकते हैं। ठीक है, तीन एरर्स यहाँ पर बता रहा है, चेक कर लेते हैं कौन से एरर्स यहाँ पर हैं। तो एरर्स यहाँ पर कुछ ज़्यादा खास नहीं है, तो जहाँ पर भी एरर्स है उसको मैं यहाँ पर थोड़ा सा रिप्लेस कर देता हूँ। ठीक है, तो मैं यहाँ पर आऊँगा, देखता हूँ कहाँ पर मेरे एरर दिखा रहा है। जहाँ पर भी एरर होगा ना रेड रेड नजर आएगा, उसको ओनली मुझे यहाँ पर क्या करना है, थोड़ा बहुत चेंजेस वगैरह कर देना उसके अंदर। ठीक है, तो एरर यहाँ पर तो शो नहीं कर रहा है, बट यहाँ पर शो कर रहा है। अच्छा, ये थोड़े बहुत वैसे एरर्स हैं, इनके कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इनको छोड़ो, इनमें कोई दिक्कत नहीं है, इसको हम बाद में देख लेंगे कहाँ पर क्या दिक्कत है। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने क्या कर लिया है, अपना जो एक्सएमएल फाइल है उसको रिप्लेस कर लिया है। अब मुझे यहाँ पर जावा फाइल उसको भी चेंज करवाना पड़ेगा। तो यहाँ पर अपडेटेड जावा फाइल ऑलरेडी इसने यहाँ पर क्रिएट कर दिया है। ठीक है, ये मेरी अपडेटेड जावा फाइल है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं जाऊँगा एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा पब्लिक क्लास मेन एक्टिविटी का। तो यहाँ से आपको इस तरीके से इसको कॉपी कर लेना है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। ठीक है, अगेन इसके ऊपर जाना है, मेन जावा एक्टिविटी इसके ऊपर क्लिक करना है और पब्लिक क्लास के नीचे इसको कॉपी एंड पेस्ट कर देना है। अब आपको इसको यहाँ पर क्या कर लेना है, इंपोर्ट कर लेना है। तो इंपोर्ट क्लास इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ से आपको इसको भी इंपोर्ट कर लेना है एंड यहाँ से आपको इसको भी इंपोर्ट कर लेना है। ठीक है, इस प्रकार से मैंने यहाँ पर इसको इंपोर्ट कर लिया है। उसके बाद यहाँ से आपको व्यू वाला पार्ट है ना, यहाँ से लेकर यहाँ तक इसको पूरा डिलीट कर देना है इस तरीके से। ठीक है, ओके, अब अगेन यहाँ पर आएंगे एंड यहाँ से मैं इसको कॉपी करूँगा, यहाँ से यहाँ से मैं इसको इस तरीके से कॉपी कर लूँगा। देखो यहाँ से लेकर यहाँ तक, कहाँ तक, यहाँ तक, इसको मैं यहाँ से लेकर यहाँ तक कॉपी कर लूँगा एंड यहाँ पर मैं इस तरीके से रिप्लेस कर दूँगा। ठीक है, इसके अंदर भी बहुत सारे एरर्स हैं, इन एरर्स को भी मुझे रिप्लेस करना पड़ेगा। तो इंपोर्ट क्लास इस पर क्लिक करूँगा। ठीक है, तो यहाँ से रिमूव हो चुका है। यहाँ पर भी इस प्रकार से इंपोर्ट क्लास नज़र आएगा आपको, यहाँ पर इससे इसको रिप्लेस कर देना है। एरर्स यहाँ पर कम हो रहे हैं, देख रहे हैं ना। इस तरीके से आपको यहाँ पर सारे एरर्स को रिमूव कर लेना है। तो यहाँ से भी मैं इस तरीके से, ठीक है, इसमें भी इंपोर्ट क्लास का ऑप्शन नज़र आएगा आपको। देखो यार इंपोर्ट क्लास इस तरीके से इसको भी रिमूव कर देना है। ठीक है, अभी भी तीन एरर्स दिखा रहा है, तो यहाँ से इंपोर्ट क्लास इसको भी रिमूव कर देंगे। एक एरर दिखा रहा है, ठीक है, देखना कहाँ पर वो एरर है, उसको भी आपको ठीक कर देना है। देखो ये रहा, इसको भी मैं यहाँ से देखो इस तरीके से, ये रहा इंपोर्ट क्लास, इसको मैं रिमूव कर दूंगा। तो सारे एरर्स मैंने यहाँ पर रिमूव कर दिए। अब मुझे यहाँ पर अपनी रिसोर्स फाइल को क्रिएट करना है। तो अगेन मैं यहाँ पर आऊँगा, बॉटम में जाऊँगा एंड यहाँ पर मैं इस वाले कोड को, प्रॉम्प्ट को, जिसमें क्या लिखा है, now give me resource string code for this app, इस वाले प्रॉम्प्ट का यूज़ करूँगा और यहाँ से मैं अपना रिसोर्स स्ट्रिंग ऐप है वो क्रिएट कर लूँगा। ठीक है ना, वो जो कोड मुझे क्रिएट करना है। तो यहाँ पर ये वर्क करना स्टार्ट करेगा और यहाँ पर क्या हो जाएगा, मेरा रिसोर्स स्ट्रिंग जो कोड है वो भी क्रिएट हो जाएगा। इसको मुझे रिप्लेस कर देना है ताकि मेरी ऐप यहाँ पर वर्किंग बन जाए। ओके, तो ये वाला काम और मुझे यहाँ पर करना है। तो यहाँ पर ही इसने वर्क करना स्टार्ट कर दिया है, थिंक करना स्टार्ट कर दिया है और कुछ ही मिनटों में कोड्स मुझे यहाँ पर मिल जाएगा जिसको मुझे ओनली यहाँ पर रिप्लेस करना है। तो यहाँ पर मेरा रिसोर्स कोड बनना स्टार्ट हो गया। देखो इस प्रकार से इसने यहाँ पर रिसोर्स कोड पूरा बना दिया है। ठीक है, अब मुझे क्या करना है, यहाँ से यहाँ से लेकर यहाँ तक इस कोड को कॉपी कर लेना है। तो इसको मैं यहाँ से लेकर यहाँ तक कॉपी कर लूँगा, ठीक है। अगेन यहाँ पर जाएंगे, ऐप्स इसके ऊपर क्लिक करेंगे, रिसोर्स इसके ऊपर क्लिक करेंगे, वैल्यूज़ इस पर क्लिक करेंगे, स्ट्रिंग एक्सएमएल इसको हम ओपन कर लेंगे एंड यहाँ पर यहाँ से लेकर यहाँ तक इसको कॉपी करना है और इससे रिप्लेस कर देना है। तो यहाँ पर आपका रिसोर्स कोड भी बन चुका है। ओके, तो इस प्रकार से मैंने यहाँ पर क्या कर लिया है, कंप्लीट कोड्स मैंने यहाँ पर बना लिए हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से मेरा क्या हो चुका है, पूरा ऐप यहाँ पर बनकर रेडी हो चुका है। अब ओनली आपको यहाँ पर चेक करना है कि ऐप आपका यहाँ पर वर्किंग है या नहीं है। तो उसके लिए आपको यहाँ पर दो तरीके मिलते हैं। तो पहला तरीका मिलता है माई डेवलपर ऑप्शन का। तो उसके लिए आपको अपने फ़ोन के अंदर माई डेवलपर ऑप्शन को ओपन करना है, उसके अंदर यूएसबी डबिंग उसको ओपन कर लेना है। फ़ोन को आपको अपने यूएसबी केबल से अपने इससे कनेक्ट कर लेना है, किससे कनेक्ट कर लेना है, अपने कंप्यूटर पीसी से कनेक्ट कर लेना है। फिर आपको यहाँ पर रन का ऑप्शन नजर आएगा, इसके ऊपर क्लिक करना है और आप अपने फ़ोन के अंदर चेक कर पाएंगे कि आपकी ऐप रन कर रही है नहीं कर रही है। एंड गाइज मैं आपको बता दूं, अगर आप पहली बार Android Studio के ऊपर वर्क कर रहे हैं, डेफिनेटली आपकी ऐप यहाँ पर रन नहीं करेगी, क्योंकि इसके ऊपर ऐप बनाना इतना आसान नहीं है, थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है, बार बार नए नए कोड्स क्रिएट करना पड़ता है, तभी आपकी ऐप यहाँ पर बनेगी। जैसे कि यहाँ पर आपको तीन एरर दिखाई दे रहे हैं, तो ये एरर पक्का मेरी ऐप को यहाँ पर रन करने में दिक्कत देंगे। तो पहले मुझे इन एरर्स को रिमूव करना पड़ेगा, उसी के बाद ही क्या होगा, मेरी ऐप यहाँ पर रन होगी, ठीक है। तो उसके लिए मैं यहाँ पर कुछ नहीं कर सकता, मैं सिंपली क्या करूँगा, जो भी मुझे एरर्स यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं इनको मैं कॉपी कर लूँगा इस प्रकार से, है ना। अगेन मैं जाऊँगा इसके ऊपर गूगल ai स्टूडियो के ऊपर। पहले मैं क्या करूँगा, यहाँ सारे कोड्स हैं, ये वाला कोड्स, जैसे ये वाला पूरा कोड्स है, इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लूँगा इस तरीके से। मैं बता रहा हूँ कैसा आपको यहाँ पर अपने एरर्स को रिमूव करना है। यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर देना है, फिर लिख देना है there are there are some errors, बता रहा हूँ एरर्स इन अबो कोड, ठीक है। अब जो एरर्स है उनको आपको कॉपी कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पर जाऊँगा, ये सारे जो एरर है मेरे, ये वाले एरर्स हैं, इन सारे एरर्स को मैं यहाँ से इस तरीके से कॉपी कर लूँगा। यहाँ पर से सबको आपको कॉपी कर लेना है यहाँ से, ठीक है। जैसे मान लो मैं यहाँ से इनको कॉपी कर लूँगा, जैसे ये वाला एरर है इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लूँगा, ठीक है। फिर ये वाला एरर है इसको मैं कॉपी कर लूँगा, इसको मैं कॉपी कर लूँगा। नहीं तो आप इसको स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो ना। फिर लेके आपको यहाँ पर आ जाना है, ठीक है। यहाँ पर आपको जो भी आपके एरर्स वगैरह है ना, उसको आपको यहाँ पर टाइप कर देना है, लिख देना भाई ये एरर इसके अंदर है, ठीक है, और इसको आप सोल्व कर दो। या अगेन आपको कोड बना कर दे देगा जो एरर फ्री होगा। अगेन आपको यहाँ पर इसी तरीके से उनको जो भी आपका कोड्स बनेंगे उसको आपको रिप्लेस कर देना है और आपके यहाँ पर एरर फ्री कोड बन जाएंगे, ठीक है। जैसे ही आपके यहाँ पर सारे एरर्स रिमूव हो जाएँ और बिल्कुल अच्छे से कोड्स आप यहाँ पर क्रिएट कर लें, आपकी ऐप यहाँ पर बन जाएगी। अब आपको अपनी ऐप की एपीके को कैसे डाउनलोड करना है वो ही मैं आपको बताता हूँ। तो एपीके को डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पर आना है थ्री डॉट। एक बात और है, अगर आप अपनी ऐप के अंदर लोगो लगाना चाहते हैं तो उसको भी आप यहाँ पर लगा सकते हैं। तो उस केस में आपको रिसोर्स के ऊपर ही चला जाना है, ठीक है। यहाँ पर आपको राइट क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा इमेज एसेट का, इसके ऊपर क्लिक करना है और इसके माध्यम से आप जो भी यहाँ पर अपनी ऐप का लोगो लगाना चाहते हैं उसको आप यहाँ पर लगा सकते हैं। जैसे कि मान लो, आ, मान लो मुझे यहाँ पर कोई भी इमेज लगाना है, ठीक है।
मान लो कोई भी इमेज मैं यहाँ पर लगाना चाह रहा हूँ, जैसे कि कोई भी इमेजेस मुझे यहाँ पर लगाना है, ठीक है, तो पहले उसको आपको यहाँ पर चूज़ करना पड़ेगा जो भी आप यहाँ पर इमेज लगाना चाहते हैं। तो उसके लिए मैं यहाँ पर जाऊँगा, ठीक है, जहाँ पर भी आपने अपनी इमेज वगैरह को सेव कर रखा है, ठीक है, वहाँ से आपको अपनी इमेज को इंपोर्ट कर लेना है, ठीक है। अभी तो मेरे पास कोई इमेज अवेलेबल नहीं है, अगर कोई अवेलेबल तो मैं यहाँ पर लगा देता, ठीक है। जो भी इमेज हो उसको आपको इंपोर्ट कर लेना है। यहाँ पर आपकी इमेज दिखाई दी जाएगी, फिर उसको आपको यहाँ पर क्या कर देना है, सेट कर लेना है और आपकी जो इमेज होगी वो क्या हो जाएगी, आपकी ऐप का लोगो बन जाएगी। तो इस तरीके से आप यहाँ पर अपनी ऐप का लोगो भी क्रिएट कर सकते हैं। अब कैसे आपको अपनी ऐप को डाउनलोड करना है वो मैं आपको बताता हूँ। थ्री डॉट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा बिल्ड का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पर अगेन थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर बिल्ड का ऑप्शन नजर आएगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा जनरेट ऐप बंडल और एपीके का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, जनरेट एपीके इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ग्रेडल बिल्ड रनिंग यहाँ पर होना स्टार्ट हो जाएगा और कुछ ही मिनटों में क्या हो जाएगी, आपकी यहाँ पर जो भी आपने यहाँ पर ऐप क्रिएट की है उसकी एपीके यहाँ पर जनरेट हो जाएगी, जबकि पीसी के अंदर ऑटोमेटिकली सेव हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर ग्रेडल बिल्ड रनिंग होना स्टार्ट हो गया है और कुछ ही मिनटों में हमारी क्या हो जाएगी, यहाँ पर एपीके बन के रेडी हो जाएगी। जैसे यहाँ पर बनती है वो मैं आपको यहाँ पर दिखा दूँ। देखो यहाँ पर मेरी एपीके बन चुकी है, लोकेट इसके ऊपर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर क्या हो चुका है, मेरा एपीके यहाँ पर इस प्रकार से यहाँ पर क्या हो चुका है, डाउनलोड हो चुका है। किसके अंदर, पीसी के अंदर इस जगह यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है, जिसको आप अपने फ़ोन के अंदर रन कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर अपनी ऐप को क्रिएट कर लेना है। अब बात आती है कि आप किस तरीके से अपनी ऐप को मोनेटाइज कर सकते हैं। तो भाई ऐप को मोनेटाइज करने के लिए आपको यहाँ पर क्या करना है, ऐप को मोनेटाइज करने के लिए आप यहाँ पर अपनी ऐप को google admob इससे मोनेटाइज करवा सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर यूनिटी एड्स इसके माध्यम से मोनेटाइज कर सकते हैं। सिंपली आपको google admob इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी ऐप को यहाँ पर क्या करना है, ऐड करवा देना है। उसके लिए Ad यूनिट क्रिएट करना है Google, इस किसके माध्यम से, Android Studio के माध्यम से, गूगल AI Studio के माध्यम से आपको अपने कोड्स के अंदर अपने जो भी आपने अपने ऐप के लिए जो भी आपने यहाँ पर अपने google admob से कोड्स क्रिएट किए होंगे उसको आपको अपने कोड्स में ऐड करवा देना है। अगेन आपको अपनी एपीके के अंदर उसके अंदर रिप्लेस कर देना है और आपकी ऐप के अंदर क्या हो जाएंगे, एड्स दिखना स्टार्ट हो जाएंगे। और फाइनली आप अपनी ऐप्स को प्ले स्टोर या किसी भी स्टोर के ऊपर क्या करवा सकते हैं, लिस्ट करवा सकते हैं। जितनी आपकी ऐप्स के ऊपर डाउनलोड आएंगे, जितने बंदे आपकी ऐप्स को यूज़ करेंगे, उतने ही आप यहाँ से अर्निंग भी स्टार्ट कर पाएंगे। तो इस तरीके से आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, Google, इस तरीके से आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, इस तरीके से आप यहाँ पर गूगल AI Studio और Android Studio के माध्यम से अपनी एक सिंपल सी ऐप क्रिएट कर सकते हैं। I hope आपको आज का मेथड समझ आएगा कैसे आपको एक Android Studio app, Android Studio के माध्यम से ऐप क्रिएट करना है, वो भी आपको समझ में आएगा। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो मैं आपसे यहाँ पर रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो के ऊपर कम से कम हंड्रेड लाइक्स लेके आएँ ताकि इसी टाइप का औसम कंटेंट हम आपके साथ शेयर कर पाएँ।